Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं इस वीडियो में देखने वाले हैं राजस्थान gk के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करना। आज का पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन प्रतापगढ़ का शासक नहीं रहा है? इनमें से कौन सा है जो प्रतापगढ़ का शासक नहीं रहा है? तो वो है रंजीत सिंह। चार नंबर ऑप्शन इसका सही होगा, जो प्रतापगढ़ के शासक नहीं रहे हैं। बाकी क्षेमकर्ण और महारावल प्रताप सिंह और सूरजमल ये सभी प्रतापगढ़ के शासक रह चुके हैं। अगला क्वेश्चन है, राजा बहादुर सिंह शेखावत कहाँ के राजा थे? तो वो खंडेला के राजा थे। एक नंबर ऑप्शन सही होगा, खंडेला के राजा बहादुर सिंह शेखावत थे। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में कुषाण शक्ति को संभवतः नष्ट करने में कौन सा जनपद सफल रहा है? तो वो रहा है योद्धे जनपद। तीन नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, 1908 में स्थापित राजपुताना म्यूजियम कहाँ पर है? तो इसका करेक्ट आंसर है अजमेर में 1908 में स्थापित किया गया था राजपुताना म्यूजियम। तो तीन नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, सुमेलित करने वाला। एक तरफ सूची फर्स्ट और दूसरी तरफ सूची सेकंड दी गई है, हमें मिलान करना है। तो देखिए गागरोन का युद्ध है वो कब हुआ था? 1519 के अंदर हुआ था। बाकी सारंगपुर का युद्ध है वो हुआ था 1437 में, और सुमेल का युद्ध हुआ था 544 ईस्वी में। साहिबा का युद्ध हुआ था 1541-42 में। तो इसका एक नंबर ऑप्शन है वो करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित युद्ध और राजस्थान के इतिहास में सीमा चिन्ह हमें बताना है। तो देखिए इस युद्धों को सही तिथि क्रम में रखते हुए सही उत्तर का चयन करना है। तो एक नंबर पर कौन सा है? भटनेर का युद्ध, और दो नंबर पर आता है खानवा का युद्ध, और तीन नंबर पर आता है सुमेल गिरी का युद्ध, हल्दी घाटी का युद्ध है वो लास्ट में आता है। तो इसका देखिए ये युद्ध कब हुए थे? खानवा का युद्ध है वो बाबर और सांगा के मध्य 17 मार्च 1527 को हुआ था। इस युद्ध में बाबर की विजय हुई थी और गिरी सुमेल युद्ध 1544 में शेरशाह माल, मालवदेव के बीच में लड़ा गया था। अगला जो क्वेश्चन है, राजस्थान के राजपूत राजा बना दिया जाए, यह सुझाव किसने दिया था? तो ये दिया था चार्ल्स मेटकॉफ ने। अगला क्वेश्चन है, किसने अपने आप को हिंदुस्तान का बादशाह या नाडोल में जनवरी 1681 ईस्वी में घोषित कर लिया था? तो शहजादा अकबर ने। अगला जो क्वेश्चन है, राजस्थान में प्राचीन मत्स्य राजाओं की राजधानी विराट नगर थी, आज ये किस नाम से जानी जाती है? तो विराट के नाम से जानी जाती है। पहले से विराट नगर बोला जाता था, जो प्राचीन मत्स्य राजाओं की राजधानी होती थी। अगला क्वेश्चन है, चिपको आंदोलन किस रियासत में हुआ था? तो मारवाड़ रियासत में चिपको आंदोलन हुआ था। इसकी व्याख्या में देखें तो वर्ष 1730 में विक्रम संवत 1787 में खेजड़ली ग्राम में वृक्षों की कटाई को रोकने हेतु अमृता देवी के नेतृत्व में तीन सौ तिरसठ लोगों ने वृक्षों से लिपटकर अपने प्राणों की आहुति दे दी थी। चिपको आंदोलन ये खेजड़ली आंदोलन कहा जाता है। इस समय जोधपुर का शासक अभय सिंह था। इंपॉर्टेंट यह है कि उस समय शासक अभय सिंह था। अगला क्वेश्चन है, कौन से चीनी यात्री ने भीनमाल की यात्रा की थी? तो वो थे हेनसोंग। हेनसोंग ने अपनी पुस्तक सीयू की में भीनमाल को पोलो मिलो कहा है। अगला क्वेश्चन है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के गुरु कौन थे? तो हजरत शेख उस्मान हारूनी ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के गुरु थे। अगला क्वेश्चन है, सुमेलित करने वाला। तो देखिए, बूंदी का देव सिंह था, जोधपुर का मालदेव था और जयपुर का ईश्वरी सिंह था और रणथंभौर का गोविंद राज था। ये सभी मिलान है, ये सभी सुमेलित करके लिखे गए हैं। अगला जो क्वेश्चन है, युद्ध व घटना वर्ष को सुमेलित करना है। तो देखिए, खानवा का युद्ध पंद्रह सौ सत्ताईस में हुआ था, हल्दीघाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर में हुआ था, तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बानवे में हुआ था, पानीपत की तीसरी लड़ाई सत्रह सौ इकसठ में हुई थी। ये सभी सुमेलित करके लिखे हुए हैं, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, स्वामी विवेकानंद राजस्थान के एक कस्बे में आकर कुछ समय के लिए राजा के अतिथि के रूप में ठहरे थे। वह कस्बा कौन सा था? खेतड़ी झुंझुनू का कस्बा था, जहाँ पर स्वामी विवेकानंद है वो ठहरे थे। अगला क्वेश्चन है, बाबर के समकालीन दो शक्तिशाली हिंदू राज्यों के नाम बताइए। तो मेवाड़ और मारवाड़। अगला क्वेश्चन है, भक्ति रस कवयित्री मीराबाई थी, तो मेवाड़ के राणा सांगा के पुत्र भोजराज की पत्नी थी भक्ति रस कवयित्री मीराबाई। अगला क्वेश्चन है, हनुमानगढ़ और श्री गंगानगर के पास क्षेत्र को प्राचीन काल में क्या कहते थे? तो योद्धे कहते थे। हनुमानगढ़ और गंगानगर के पास जो क्षेत्र है उसे प्राचीन काल में योद्धे बोला जाता था। अगला क्वेश्चन है, अपने पुत्र सलीम के जन्म पर पैदल चलकर किस पीर के यहाँ कौन सा मुगल बादशाह आया था? तो मुगल बादशाह अकबर है, वो शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की अजमेर दरगाह पर आया था, पुत्र सलीम के जन्म पर पैदल चल करके आया था। अगला जो क्वेश्चन है, सत्रह सौ पचपन में मुगल साम्राज्य के पतन के बाद किस मराठा वंश ने अजमेर पर कब्जा किया था? तो सिंधिया ने। सिंधिया ने सत्रह सौ पचपन में मुगल सम्राट के पतन के बाद अपना जो अजमेर पर है वो कब्जा कर लिया था। अगला क्वेश्चन है, कतिपय राजपूत शासकों की सूची दी जा रही है, तो इनमें से किन्हीं दो का चयन करना है जिन्होंने मुगलों का सहयोग किया था। तो वो थे मान सिंह और राय सिंह, दोनों ने मुगलों का सहयोग किया था। अगला क्वेश्चन है, किस मुगल शासक ने अपने शासनकाल में हिंदू, राजपूत, मराठा मनसबदारों की संख्या में अधिक वृद्धि की थी? तो वो थे अकबर। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में पैदा हुए जिस राजा को दिल्ली के पुराने किले में विक्रमादित्य के रूप में ताज पहनाया गया था, तो वो थे सम्राट हेमचंद्र या हेमू बोला जाता है इसको। अगला क्वेश्चन है, किस राजवंश ने अपनी उद्गम या मिथकीय अग्निकुल से नहीं जोड़ा था? तो वो थे चंदेल। अगला क्वेश्चन है, नगरी जिसका प्राचीन नाम मध्यमिका था किस जिले में स्थित है? तो मध्यमिका है वो चित्तौड़गढ़ जिले में स्थित है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों। क्वेश्चन कैसे लगे कमेंट में जरूर बताएं। इस वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें।